हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल सम्पूर्ण English में। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि कुछ ऐसे एडजेक्टिव होते हैं जो ior में ख़त्म होते हैं और उसके जस्ट बाद हम टू का प्रयोग करते हैं। ior में ख़त्म होने वाले एडजेक्टिव के बाद टू का प्रयोग करें, ना कि then का। तो चलिए हम देखते हैं कि कौन-कौन से ऐसे एडजेक्टिव है जो ior में कंप्लीट होते हैं और उसके बाद हमें टू का प्रयोग करना चाहिए। तो वो एडजेक्टिव है दोस्तों senior, junior, superior, posterior, anterior, prior, inferior. देख रहे हैं जितना भी है prior, inferior, posterior, anterior, superior, junior, senior, सारे का जो ये सारे एडजेक्टिव है और इसका जो एंड हुआ है वो ior से हुआ है। That means जैसे ही हम देखें कि कोई भी एडजेक्टिव ior में कंप्लीट हो रहा है, ख़त्म हो रहा है, उसके जस्ट बाद हम टू का प्रयोग करें, ना कि then का। और हम लोग ये गलती करते हैं कि कहीं कहीं इसके बाद हम then का प्रयोग कर देते हैं, जो कि गलत होता है, यानी कि हमें इसके जस्ट बाद टू का प्रयोग करना चाहिए। चलिए हम कुछ सेंटेंस के माध्यम से देखते हैं कि किस तरह से क्वेश्चन आते हैं। अगर बात की जाए तो ये बोर्ड एग्जामिनेशन में बहुत ज़्यादा आते हैं और नेक्स्ट अगर बात की जाए कंपटीशन एग्जामिनेशन की तो यहाँ पे कंपटीशन में तो आता ही है, कंपटीशन के एक सिलेबस के अंदर ये आता है। तो ये एडजेक्टिव, तो एडजेक्टिव के अंदर ये क्वेश्चन आता है। चलिए हम देखते हैं कुछ एग्जाम्पल। देखिए एग्जाम्पल ये है कि यहाँ पे दे रखा है दो sentence statement, he is senior than me और he is senior to me. हमें यहाँ पे बताना है कि दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है और कौन सा गलत है। तो देखिए मैं आपको बता रखा हूँ कि कोई भी अगर एडजेक्टिव दिखे और उसके जस्ट अगर वो अगर ior में ख़त्म हो रहा है तो उसके जस्ट बाद हम टू का प्रयोग करेंगे। अभी हम बताएँ कि senior, junior, superior, exterior, prior, जितने भी सारे एडजेक्टिव हैं जो कि ior में ख़त्म हो रही है, इसके जस्ट बाद हमें टू का प्रयोग करना चाहिए, ना कि then का। इसीलिए ये मेरा सेंटेंस गलत हो गया, ये जो है सही हो गया। चलिए अगर नेक्स्ट की बात की जाए, नेक्स्ट हम सेंटेंस देखते हैं तो नेक्स्ट बता रहा है कि this is inferior blank space that. तो यहाँ पे भी देखिए इन्फेरियर जो है ये एक एडजेक्टिव है और इसका जो खत, ये जो ख़त्म हो रहा है ior में ख़त्म हो रहा है। तो मैं बताया हूँ आपको कि एडजेक्टिव जो ior में ख़त्म हो रहा है वहाँ पे हमें ज-, हमेशा ही टू का प्रयोग करना चाहिए। और आप लोग यही गलती करोगे कि यहाँ पे टू के बदले then का यूज करोगे, जो कि गलत होगा। इसलिए हमें यहाँ पे then का प्रयोग ना करके हमें किस चीज़ का प्रयोग करना चाहिए, तो यहाँ पे हमें टू का प्रयोग करना चाहिए। और यही क्वेश्चन आपको ये कंपटीशन एग्जामिनेशन में भी इसी तरह से क्वेश्चन आता है और बोर्ड में आपको ये क्वेश्चन जो है क्वेश्चन दे देगा कि he is senior than me, he is senior to me, कहीं पे ये लगा देगा he is more senior than me, he is more senior to me. इस तरह से चार आप ऑप्शन आपको मिलेगा और आपको बताएगा कि कहाँ पे इसमें करेक्शन करनी चाहिए। तो मैंने आपको बताया है कि सीनियर, जूनियर, एक्सटीरियर, सुपीरियर जितना भी होता है ये एडजेक्टिव है जो ior में ख़त्म होते हैं और इसके जस्ट बाद हमें टू का प्रयोग करना चाहिए। तो दोस्तों I think ये कंसेप्ट आप समझ गए होंगे।
और अगर आप चाहते हैं किसी तरह का वीडियो मैं और बनाऊं तो प्लीज़ इस चैनल सम्पूर्ण English को सब्सक्राइब करें। तो इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करूंगा। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम, take care all, bye bye.